अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my new vlog. तो ये है ईद का व्लॉग, बहुत लेट अपलोड कर रही हूँ। तो ईद के बाद है ना, मैंने तो सबसे पहले उनतीस और तीस रोज़े का जो मैंने शूट किया था ना, वो मैंने पहले अपलोड किया और अभी ये भी करते करते ना थोड़ा लेट ही हो गया। तो जैसे आपने देखा साढ़े पाँच बजे थे घड़ी में, मैं उसके पहले ही उठी थी। मैंने सोचा जल्दी जल्दी ना सारा प्रिपरेशन करके लेती हूँ, खाना बनाने का, फिर sheerkhurma बनाने का था। और तो सबसे पहले ना अभी mutton को निकाल रही हूँ डीफ्रोज़ होने के लिए। सबसे पहले तो मैं बनाऊँगी sheerkhurma. तो सलमान जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, वही हमारे सोसाइटी में जो भी मुस्लिम उनके फ्रेंड है वो लोग एक ही साथ गाड़ी में जाते हैं सब लोग। तो यहाँ पे कुछ अराउंड है ना सात साढ़े सात की जमात थी, तो सलमान फटाफट रेडी होके चले गए। तो यहाँ पे ना इस बार मैं मिल्क मेड का ना ये पाउच मैंने ऑर्डर किया था, बहुत अच्छा है क्योंकि पिछले बार डब्बा मंगाई थी ना आधा वो ख़राब ही हो गया फ्रिज में रखे रखे, और मैं सोची थी बनाऊँगी बनाऊँगी तो मैंने तो क्या बनाया नहीं, तो इस बार मुझे बहुत अच्छा ऑप्शन दिखा तो मैंने ऑर्डर कर दिया। तो आज मैं बनाने वाली हूँ mutton की बिरयानी। सारा प्रिपरेशन मेरा हो गया है, mutton को साफ़ वगैरह करके रखी हूँ, चावल वगैरह भिगाई हूँ। तो आज आपके साथ ना मैं एकदम झटपट आधा किलो mutton की बिरयानी की रेसिपी शेयर करूँगी। तो अभी सबसे पहले बनाते हैं sheerkhurma। तो यहाँ पे ना मैं एक लीटर दूध का बना रही हूँ। यहाँ पे कोई गेस्ट आते नहीं है, कोई भी नहीं आता, तो एक किलो ना इनफ हो जाता है। मतलब सुमंगला हम लोग को, फिर हाउस कीपिंग जो भी आती है कचरा लेने के लिए मैं उसको दूँगी। तो एक साइड दूध गर्म होने रखी हूँ, तब तक यहाँ पे मैंने क्या किया ना, तीन चार इलायची को ना थोड़ा सा भून के ले लिया। मैं हमेशा इंस्टेंट पाउडर ही बनाती हूँ इलायची का, तो वो थोड़े से क्रिस्पी हो गए ना तो उसका पाउडर है ना ईजिली बन जाएगा। तो छील के निकाल के ना अभी उसके बीज निकाल के उसको हमनदस्ते का जो डंडा रहता है ये ऊपर वाला पत्थर कूटने वाला ना, उससे मैं अभी ना उसका पाउडर बना के लूँगी। और ये फ्रेश बनाएंगे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मतलब बहुत अच्छी खुशबू आती है। मैंने ना रेडीमेड यूज़ करके देखा है ना, उसका कुछ दिनों के बाद है ना खुशबू चली ही जाती है, इसके लिए मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो लास्ट व्लॉग में आपने देखा रहेगा मैंने ड्राई फ्रूट्स कटिंग करके रखा था, तो अभी यहाँ पे बस कुछ काजू मैंने कट करके ली हूँ। तो यहाँ पे दूध है ना ऑलमोस्ट बॉईल हो गया है, लेकिन स्लो फ्लेम पे ना बहुत अच्छी तरीके से मतलब थोड़ा और मैं बॉईल करूँगी। और तब तक यहाँ पे ना मैं सेव और ड्राई फ्रूट्स को ना फ्राई करके ले रही हूँ। तो ये घी है ना मैंने दो तीन दिन पहले ही बनाया था, एकदम फ्रेश घर का घी है, तो मैंने सोचा आज वही यूज़ करती हूँ, क्योंकि डेली वाला जो घी है ना उसमें मैं पराठे वगैरह के चम्मच डाल डाल के रमज़ान में ना मुझे ऐसा लग रहा है वो कहीं घी का ना फट ना जाए sheerkhurma, इसके लिए मैंने फ्रेश घी निकाली जो मैंने दो तीन दिन पहले बनाई थी। तो मैंने ना एक लीटर दूध के लिए ना लगभग एक मुट्ठी सेव ली हो, जो बारीक वाली आती है, वो भुनी हुई सेव है। फिर उसको थोड़ा सा मैं हल्का फ्राई कर रही हूँ और उसके अंदर मैंने डाली हूँ ड्राई फ्रूट्स। तो एक मुट्ठी सेव मेरे अंदाज से ना परफेक्ट हो जाती है, क्योंकि हम लोग है ना ज़्यादा गाढ़ा गाढ़ा नहीं बनाते। और ड्राई फ्रूट्स तो आप अपने मर्ज़ी से कम ज़्यादा डाल सकते, तो मैंने वो भी अच्छे खासे डाली हो। और अभी मैं इसमें है ना ड्राई फ्रूट्स के अंदर ही जो मैंने पाउडर बनाई थी इलायची की वो मैंने ऐड करके ना उसको मिक्स करके ले लिया। तो अभी दूध भी अच्छे से बॉईल हो गया है तो हम सेव और ड्राई फ्रूट्स है ना ऊपर से दूध में ऐड करेंगे। मैंने ना यहाँ पे तीन चम्मच शक्कर डाली हूँ मतलब एक लीटर के लिए ना हम लोग को छः चम्मच शक्कर इनफ हो जाती है मतलब हम लोग जितना स्वीट खाते हैं वो हिसाब से। तो मैं इसमें ना आधा मिल्क मेड ऐड करने वाली हूँ ना तो मैंने आधा प्रोपोर्शन में डाली हुई शक्कर और आधा मैं डालूँगी मिल्क मेड। और अभी मैं है ना ये वाले चम्मच है ना दो भर के मैं डालूँगी मिल्क मेड मतलब ये एक चम्मच है ना आधा लीटर के लिए परफेक्ट हो जाता है। तो दो चम्मच मैंने डाली हूँ मिल्क मेड और तीन चम्मच मैंने डाली हूँ शक्कर। तो अभी मिल्क मेड डालने के बाद बस थोड़ा सा बॉईल आने देंगे तो sheerkhurma बन के रेडी है। और मैंने ज़ाफ़रान भी ऐड की हूँ, आपने देखे रहेंगे वीडियो में, थोड़ा बात करने में मेरा आज आगे पीछे हो गया। तो अभी इसको अच्छा बॉईल आने देंगे और माशाल्लाह कलर देखो कितना अच्छा है और बहुत टेस्टी बना था sheerkhurma. और आज मैं बनाने वाली हूँ eggburji. सलमान को मैंने बोली थी आप ब्रेड लेकर आओ, क्योंकि पाव से बेटर तो ब्रेड ही लगते, क्योंकि पाव बहुत ज़्यादा स्वीट रहते हैं यहाँ पे। लेकिन है ना उनको है ना ब्रेड मिले ही नहीं, नमाज से आते टाइम बोल रहे थे ब्रेड नहीं थे तो मैं पाव लेकर आया। तो मैंने अभी कोई नहीं, कुछ ऑप्शन ही नहीं तो क्या कर सकती, लेकिन बुर्जी है ना पाव के साथ ही बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे ना मैं दो अंडे की भुर्जी बना रही हूँ। उसके लिए ना मैंने दो मीडियम साइज़ के कांदे कट करके ली, उसको हल्का ब्राउन करके ना उसमें नमक और हरी मिर्च भी डाली थी फ्राई करते टाइम। और उसके बाद उसमें मैंने हल्दी और लाल मसाला, उसके अलावा मैं कुछ भी नहीं डालती। और फिर डाले थे टमाटर, और टमाटर भी थोड़े से नरम होने के बाद मैंने डाल दिए दो अंडे। और बिरयानी के लिए जो कोथमीर काटी थी ना वही मैंने ऊपर से डाल दी। और बिरयानी और भुर्जी इतनी टेस्टी बनी थी ना कि हमको पूरी ही नहीं, ऐसा लग रहा था मैंने और खाई होती। फिर अभी मैं और Zayn जा रहे नाश्ता करने के लिए, और नाश्ता वगैरह हो गया। सलमान नमाज से आ गए थे, मतलब पाव वगैरह वही लेकर आए थे। और अभी सलमान दे रहे फातिया, और Zayn को देखो माशाल्लाह इतना क्यूट लग रहा है, माशाल्लाह इतना प्यारा लग रहा है ना। तो ये क्लिप थोड़ा सा लंबा चलेगा क्योंकि उसकी हरकतें मैंने सोचा ना स्टोर करती हूँ यूट्यूब में, बहुत क्यूट लग रहा था। तो बिरयानी बनाने के लिए यहाँ पे अभी मैं चावल बॉईल करके ले रही हूँ। तो यहाँ पे ना लगभग मैंने आधा किलो चावल के लिए तीन लीटर पानी लिया है। उसके अंदर कुछ खड़े गरम मसाले, धनिया पुदीने के पत्ते और नमक जो है ना हमेशा ज़्यादा डालना है। ये पानी का टेस्ट सूप जैसा आना चाहिए, इतना नमक डालना है। तो मैंने यहाँ पे ना तीन चम्मच भर के नमक डाली हूँ और थोड़ा सा नींबू का रस, उससे चावल एकदम खिले खिले बनते हैं। तो अभी बिरयानी बनाने के लिए ना मैंने लगभग आधा कप तेल ली हूँ। उसके अंदर एक दालचीनी का टुकड़ा, बड़ी इलायची, छोटे दो इलायची, थोड़ा सा शाह जीरा, तीन चार लौंग, चार से पाँच काली मिर्ची और एक चक्री फूल डाल के मैंने तेल में उसको भून के उसमें तीन मीडियम साइज़ के कांदे कट करके डाली हूँ। अगर कांदे की साइज़ बड़ी रहेगी तो दो डालने हैं और एकदम छोटे रहेंगे तो चार डालने हैं। तब तक यहाँ पे ना मैं mutton को बॉईल करके ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, बस उसको 80% हम बॉईल करके लेंगे। तो उसमें मैंने थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा पानी ऐड करके अभी मैं उसको रख रही हूँ बॉईल होने के लिए।
तो अभी एक साइड पे ना कांदा फ्राई हो रहा है। तो अभी ना तब तक यहाँ पे मैं फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट बना के ले रही हूँ। फ्रेश बनाएंगे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है बिरयानी का। तो हुआ क्या ना, ये अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने तक है ना गैस का फ्लेम स्लो ही था, लेकिन कांदा फटाक से ब्राउन हो गया। और इतना ब्राउन नहीं करना है, हल्का ब्राउन करना है, लेकिन मेरे से थोड़ा ज़्यादा हो गया। तो इसमें मैंने ना ढाई चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ, फ्रेश है करके। अगर आप पुराना वाला यूज़ करते रहेंगे ना तो तीन चम्मच डालो आधा किलो के लिए। तो यहाँ पे ना तब तक mutton भी बॉयल हो गया था, तो मैं है ना उसमें पानी है थोड़ा, मैं mutton mutton डालूँगी कांदे के अंदर, मतलब अदरक लहसुन बहुत अच्छे से भूना है रॉ स्मेल जाने तक। उसके बाद mutton डाल के ना उसको अच्छे से फिर से हम भून के लेंगे। तो अभी मैं एक प्लेट में ना सारे बिरयानी के मसाले निकाल के ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा चम्मच से थोड़ी कम हल्दी, आधा चम्मच मैं ले रही हूँ धनिया पाउडर। जितना धनिया पाउडर लेते हैं ना उतना ही गरम मसाला लेना है। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच गरम मसाला ली हूँ और जितना हम धनिया और गरम मसाला लेते हैं ना उसका आधा ज़ीरा पाउडर लेना है। तो यहाँ पे मैंने पाव चम्मच ज़ीरा पाउडर ली हूँ और एक चम्मच मैंने ली हूँ लाल मिर्ची का पाउडर। तो एवरेस्ट का है, इसमें कलर भी अच्छा आता है और ये स्पाइसी भी रहता है। तो मैं कम तीखी बना रही हूँ, अगर आपको थोड़ी स्पाइसी बनाने की रहेगी ना तो एक चम्मच से ज़्यादा डालो, लेकिन एक चम्मच ना परफेक्ट है, मतलब बच्चे भी खा सकते बड़े भी खा सकते। तो मसाला डालने के बाद है ना मैंने अच्छे से मिक्स करके ले लिया तेल में। तो मसाला थोड़े भूनने के बाद है ना अब इसमें हम डालेंगे धनिया और पुदीने के पत्ते, अंदाज से मैंने थोड़े थोड़े डाली हूँ। और ये दोनों डालने के बाद है ना अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। अब ये पॉइंट पे ना हम डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे ना मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके ली थी। तो टमाटर भी डालने के बाद है ना उसको अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे और इसको ना हमें सॉफ्ट करके लेना है। पूरे गले नहीं तो भी चलेगा क्योंकि वो दम पे अच्छे से पकेंगे, लेकिन थोड़े सॉफ्ट होना चाहिए। आ, ये पॉइंट पे मैंने डाली हूँ नमक, मतलब अपना टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है। तो मसाला जो है ना एकदम ड्राई हो गया था, तो जो कुकर में पानी बचा था mutton का बॉईल किया हुआ वो मैंने डाल दिया। अभी स्लो फ्लेम पे ना इसको पकने देंगे। देखो बहुत अच्छा तेल छूटा है और टमाटर है ना अच्छे से सॉफ्ट हो गए। तो अभी हम डालेंगे इसमें दही। तो एक किलो के लिए ना पाव किलो दही लगता है, तो पाव किलो का आधा दही हमने इसमें ऐड करना है आधा किलो के लिए। तो आधा पाव दही है ना अच्छे से फेंट के रूम टेम्परेचर पे करके उसको ऐड करना है, स्लो फ्लेम पे रखना है। तो एक साइड है ना पानी बॉईल हो गया था तो मैंने चावल भी डाल दिए थे पकने के लिए। और अभी दही डालने के बाद है ना उसको तेल छूटने तक फिर से मसाले को स्लो फ्लेम पे पकाना है। तो अभी मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्च, ये बहुत तीखी वाली है इसके लिए मैंने कम डाली हूँ। अगर वो कम तीखी वाली रहेगी ना तो आप तीन से चार हरी मिर्च डाल सकते बीच में से स्लीट करके। और एक चम्मच मैंने डाला है नींबू का रस। तो अपना बिरयानी का मसाला है ना ऑलमोस्ट रेडी है। अभी हम इसको ना दम पे दे देंगे। तो बिरयानी को दम पे देने के लिए थोड़ी सी तैयारी कर रही हूँ। तो ज़ाफ़रान को थोड़े से हल्के गर्म दूध में ना मैं भीगते रखूँगी, तो बहुत अच्छा कलर आएगा उसको बिरयानी के ऊपर।
तो अभी बिरयानी को ना दम पे देते चावल का भी गैस मैंने ऑफ़ की हूँ। मतलब 80 टू 90 परसेंट चावल भी गल गए हैं। और मैं पहले क्या करती थी ना, छान के रखती थी, लेकिन है ना अभी ऐसे ही डायरेक्ट हम डालते हैं ना पानी में से निकाल के तो बहुत अच्छे बनते एकदम सॉफ्ट। तो जब भी हम नए नए बिरयानी बनाते हैं ना तो हर टाइम हम ट्राई करते हैं ना, हम नई एक एक चीज़ सीखते हैं। तो वैसे ये चावल का ना मैं बनाते बनाते ही सीखी हूँ और बहुत सारी चीज़ें मैं ऐसे एक्सपीरियंस के साथ ही सीखी हूँ, बिरयानी के मामले में हो या फिर पुलाव के मामले में हो तो वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहला लेयर है ना, मैंने डाली हूँ मसाले के ऊपर अपना बिरिस्ता। बिरिस्ता मेरा बना हुआ था, रमज़ान में थोड़ा बचा था तो वही मुझे बहुत आसानी हो गई। तो तीन बड़े साइज़ के कांदे हैं ना, लगभग उतना मैंने बिरिस्ता मेरे अंदाज से डाली हूँ। उसके ऊपर धनिया और पुदीने के पत्ते डाली हूँ। फिर मैंने ऊपर से डाली थी चावल। अभी सबसे पहला लेयर हम डालेंगे ज़ाफ़रान वाला दूध का। उसके बाद मैंने डाली हूँ फिर से ऊपर से थोड़ा सा बिरिस्ता। फिर हम डालेंगे घी। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच भर के घी डाली हूँ। फिर धनिया और पुदीने के पत्ते। तो बिरयानी जो है एकदम रेडी है दम पे देने के लिए। तो पहले तो है ना फास्ट गैस पे हम रखेंगे तवा। ये जाड़ा वाला तवा है, इसको बहुत अच्छे से गर्म करके ले लेंगे, फिर हम बिरयानी का टोप रख देंगे दम पे। तो पहले ना पाँच मिनट हाई फ्लेम पे ही रखनी है बिरयानी, टोप अच्छे से गर्म होना चाहिए। उसके बाद है ना अराउंड फोर्टी मिनट्स हम इसको स्लो टू मीडियम फ्लेम पे दम पे देंगे। तो आज का जो मेरा मेन काम था ना बड़ा बिरयानी बनाने का, वो मेरा निपट गया है। अभी मैं आ गई हूँ बेडरूम में बेडशीट चेंज करने के लिए। तो मेरी जब भी भी जो भी न्यू बेडशीट रहती है ना, वो मैं ईद को ही निकालती हूँ, उसके बाद ही मैं उसको यूज़ करना स्टार्ट करती हूँ। तो अभी मैं डाल रही हूँ बेडशीट। और यहाँ पे ना बेडशीट डालते टाइम भी एक क्लिप मैंने थोड़ा सा लंबा रखी हूँ क्योंकि Zayn इतना एंजॉय कर रहा है, उसको ना बेडशीट निकालते टाइम और डालते टाइम पता नहीं बहुत मज़ा आता है, पता नहीं वो बहुत एंजॉय करता है। इसके लिए क्लिप मैंने रखी हूँ। और ये बेडशीट इतनी बड़ी थी, इतनी बड़ी थी, इतना टाइम गया मुझे उसको सेट करने को, बहुत टाइम गया। फाइनली बेडशीट डाल दिया और कितना अच्छा लग रहा है ना कलर, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मेरे जो मेन मेन काम थे आज घर के, खाना बनाना, बेडशीट वगैरह चेंज करना, मेरा सब कुछ हो गया है। अभी मैं जा रही हूँ ड्रेस चेंज करने के लिए और ये है मेरा ईद का आउटफिट। तो हुआ क्या था, हम लोग जब भी कपड़े लेने गए थे ना, तो Zayn के लिए हमको ब्लैक पठानी ही लेनी थी, वो हमारा डिसाइडेड था। तो हम लोग ने पहले Zayn की पठानी ले लिए, फिर मेरे लिए ड्रेस देखने गए ना, तो हम लोग को ब्लैक ही पसंद आया। मतलब ये ड्रेस सलमान को और मुझे दोनों को पसंद आया, तो हम लोग ने ये ले लिए। उसके बाद हम जब सलमान के लिए पठानी लेने गए थे ना, तो फिर हम लोग ने सोचे कि दोनों को ब्लैक लिए ना, तो आप भी, मैंने बोला आप भी ब्लैक लो, तो उन्होंने भी ब्लैक कलर का पठानी ले लिया।
Yeah.
तो मैं रेडी हो रही थी ना तो Zayn को भी सब लगाना था, बोल रहा था मुझे पाउडर लगा। फिर हुआ क्या, हम लोग ने ना एक हफ़्ता पहले Zayn का टकला कर दिया। एक्चुअली हम लोग को ना क्लिक ही नहीं हुआ कि ईद आएगी, लेकिन सलमान बोल रहे थे स्कूल में उसका टकला दिखने से अच्छा ईद में दिखेगा तो चलेगा, हम टोपी पिना देंगे। तो फिर है ना थोड़ी सी गर्मी भी थी और उसके बाल भी थोड़े पतले, इसके लिए हम लोग ने उसका टकलू किए थे। लेकिन टोपी की वजह से इतना कुछ समझ में नहीं आया और इसका देखो क्या चालू है यहाँ पे। उसको एक बार स्टैंड दिखाना कैमरा का कि कंटिन्यू उसकी मस्ती चालू रहती। तो उसके बाद है ना हम लोग ने कुछ फ़ोटोज़ निकाले और मैंने कुछ शॉर्ट वीडियो शूट की हूँ। तो अभी हम लोग बैठ रहे खाना खाने के लिए। बिरयानी ना दम पे आके बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, थोड़ी ठंडी हो गई थी तो हम लोग है ना प्लेट में निकाल निकाल के ओवन में गर्म करके ले रहे। तो मैं फाइनल लुक दिखाती हूँ आपको, बिरयानी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो मैं ना बिरयानी में कभी भी कोई आर्टिफिशियल कलर ऐड नहीं करती, अपने घर के मसाले में कितना प्यारा कलर आता है आप लोग देख सकते हैं। तो ईद के टाइम पे ना मेरी फ्रेंड फ़रीन और बाजी यहाँ पे नहीं थे, वो उनके घर पे गए थे। और तो मेरे और दो फ्रेंड है, मैं उनको मिलने गई थी Zayn को लेके, उन्होंने मुझे कॉल किया था कि शाम को घर पे मिलने के लिए आना। तो हम लोग गए, बैठे, बहुत सारी बातें किए, कुछ फ़ोटो निकाले। तो ये है उरुज। और उसके बाद में गई थी बिनीता के घर पे। ये है बिनीता, उसकी भी बेटी है और उरुज का भी छोटा बेटा है ढाई साल का और बिनीता की भी बेटी लगभग ढाई साल की है। तो वहाँ पे भी मैं गई, थोड़ा सा टाइम स्पेंड किए, फिर हम लोग आ गए रिटर्न। तो मंडे को ना मैंने सलमान के ऑफिस के लिए sheerkhurma बनाई थी। तो ईद वाले दिन जो मैंने sheerkhurma बनाई थी ना, वो तो टेस्टी बनाई था और ये भी बनाई थी ना ऑफिस में देने के लिए, वो भी बहुत टेस्टी बना था। उनके ऑफिस में सबको पसंद आ गया। तो किटली में ना मैंने पैक करके दे दिया और इतना मैंने थोड़ा सा घर में टेस्ट करने के लिए रखी हूँ। तो कल मैंने बनाई थी चिकन की वाइट बिरयानी तो उसका भी थोड़ा सा क्लिप मैंने शूट किया। मैंने रेसिपी शूट नहीं की थी, इंशाल्लाह कभी फिर कभी मैं आपके साथ उसकी रेसिपी शेयर करूँगी। तो वही बिरयानी को मैं दे रही हूँ दम पे और एक हाथ में मैंने कैमरा पकड़ी हूँ ना, इसके लिए वो कैमरा हिल रहा है। स्टैंड पे नहीं लगाई थी। तो ये था आज का वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा रहेगा। तो जल्दी मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय। आप सबको Eid Mubarak. तो बिरयानी दम पे आने के बाद कैसी लग रही थी वो मैं आपको दिखाती हूँ। एकदम क्रीमी क्रीमी बहुत अच्छी बनी थी और Zayn देखो चावल उठा के खा रहा है। तो जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा रहेगा तो एक लाइक करो। बाय।